Hi guys, welcome to my YouTube channel. तो गाइस, अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब किया है तो आप देख रहे होंगे आज का जो नया वीडियो है 10, उसका टॉपिक है vCenter Enhanced Linked Mode क्या है। तो आपको पता होना चाहिए कि जो vCenter Server, अ, हमारे पास अभी लेटेस्ट वर्जन है 7.0, उसमें ये एक फीचर दिया है। तो इसका काम क्या है बेसिकली और इसमें क्या-क्या फीचर होते हैं, तो इसके बारे में हम आज के साथ, आज आपके साथ इंफॉर्मेशन शेयर करेंगे। उम्मीद करते हैं कि ये वीडियो वैल्यूएबल होगा और अगर आपको वैल्यूएबल लगता है तो आपको मालूम है आपको क्या, क्या करना है वीडियो के अंत में, लाइक शेयर एंड कमेंट। तो गाइज देखते हैं ये क्या है, बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है, आपको मालूम होना चाहिए। तो देखिए इसका मतलब क्या होता है, अ, यहाँ पे एक हाईलाइटर ले लेता हूँ मैं। vCenter Enhanced Linked Mode allow you to log in to any single instance of V uh, Center Server and view and manage the inventories of all the vCenter Server in the group. Basically इसका यूज क्या होता है, मान लीजिए आपके पास में, मैं बहुत आगे चला गया यहाँ पे आपको एग्जाम्पल दिखाने के लिए, तो इस तरीके से बहुत सारे आपके पास में vCenter Server हैं, वह 1 2 3 4 5 6 7 8 vCenter Server है। तो आप क्या कर सकते हैं, किसी भी एक vCenter Server पे लॉगिन करके किसी भी vCenter Server को मैनेज कर सकते हैं। ये काम होता है इनहेंस्ड लिंक्ड मोड, अ, जो हमारे पास, अ, for vCenter Server appliance available है। तो बेसिकली ये क्या है, एक तरीके से ग्रुप बन जाता है, ठीक है। ये इसका सिंपल सा काम है। I hope कि मैंने इतने में ही ये टॉपिक खत्म कर दिया होगा, लेकिन और भी चीजें देखते हैं हम, वही चीज यहाँ पे लिखी है, ठीक है। vCenter Server and view and manage the inventories of all the vCenter Server in the group. तो बेसिकली ये एक ग्रुप हो गया। You can join up to 15 vCenter Server appliance deployment with vCenter Enhanced Mode. तो यहाँ पे हम क्या है, सिंगल साइन ऑन डोमेन पे जो हमारे पास vSphere single sign on domain बनता है, उस पे हम 15 vCenter Server को ऐड कर सकते हैं, vCenter Server appliance को। तो I hope कि आपको काफी इंफॉर्मेटिव लगा होगा। दूसरी चीज इसके बाद में आप देखिए, you can create a vCenter enhance linked mode group during the deployment of vCenter Server appliance. तो ये भी आपको दिखाऊंगा मैं कैसे हम ग्रुप क्रिएट करते हैं यहाँ पे, अ, vCenter enhance linked group mode group. ये तो क-, करना ही पड़ेगा, ये बहुत आसान होता है क्योंकि काम करने के लिए। And you can join a vCenter enhanced mode group by moving और रीपॉइंटिंग। तो हमारे पास बाद में भी हम मूव कर सकते हैं और रीपॉइंट कर सकते हैं, अ, एनी अदर सर्वर को हमको इस, इस ग्रुप में ऐड करना हो तो।
A vCenter server from one vSphere domain to another existing domain. तो वहाँ पे जो अगर कोई एग्जिस्टिंग डोमेन है तो एक डोमेन से दूसरे डोमेन पे भी हम मूव कर सकते हैं। तो ये इसकी आ, कहना चाहिए फीचर्स हैं, बहुत ही अच्छी चीज़ है ये। इसके बाद में और चीज़ आपको बताऊं इसके बारे में थोड़ा, तो guys vCenter enhanced linked mode for vCenter server appliance. तो इसके बारे में देखिए, लाइक हमने पहले ही देख लिया है कि enhanced linked mode support is enabled for vCenter server appliance deployment and you can connect vCenter server appliance deployment together to form a domain. तो हम बहुत सारे क्या है vCenter server appliance को मिला के एक डोमेन जैसा भी बना सकते हैं। और इसमें देखिए इसकी कुछ और अदर फीचर्स के बारे में अगर हम बात करें तो देखिए सबसे पहला क्या है ये a simplified backup and restore process. ठीक है, तो ये बहुत ही सिंपल है। अगर आप इसके बारे में देखेंगे तो मैंने कुछ एक वीडियो अपलोड करूंगा मैं एक वीडियो और इसके बाद में, क्योंकि ये टॉपिक आपको समझना चाहिए, क्लैरिटी होनी चाहिए। ठीक है, like file based backup and restore. और इसके बाद में a simplify a simplified high availability process है, removing the need of load balancers. इसके बाद में दूसरी चीज़ अभी बता दिया मैंने कि हम इसमें पंद्रह vCenter Server appliance को ऐड कर सकते हैं, लिंक कर सकते हैं एक साथ। ठीक है, और इसके बाद में for vCenter high availability जिसे हम एच ए बोलते हैं, cluster, three nodes are considered one logical vCenter node. तो यहाँ पे बेसिकली क्या है, हम uh, कम से कम तीन नोड चाहिए हमको, होस्ट चाहिए एक लॉजिकल vCenter नोड बनाने के लिए बेसिकली। और इसमें और चीज बता दूं आपको मैं, a single vCenter server standard license is needed for one vCenter high availability cluster. तो हम जब यहाँ पे क्लस्टर बनाते हैं तो इसके लिए हमको क्या है, एक लाइसेंस की जरूरत पड़ती है। तो ये सारे इसके फीचर्स हैं vCenter enhanced linked mode for vCenter server appliances. इसके बाद में देखिए ये तो मैंने आपको बता दिया कि इस तरीके से हम पंद्रह इसमें vCenter Server appliances को ग्रुप बना सकते हैं, क्लस्टर बना सकते हैं। और इसके बाद में देखिए इसमें क्या होता है, बेसिकली ये रेप्लिकेशन भी होगा इसके बीच में, ठीक है, इन सब सर्वर के बीच में, इसीलिए हम क्लस्टरिंग जैसा बनाते हैं, तो यही फायदा होता है उसका। तो यहाँ पे एक चीज है रीड ओनली रेप्लिकेशन, तो ये भी पॉसिबिलिटी है कि read only read only replication वहां पे होने के चांसेस हैं, तो वो किस कंडीशन में होते हैं। तो गाइस आपको मालूम होगा कि रेप्लिकेशन क्या होता है, जो इंफॉर्मेशन का synchronization with all the domains और ऑल द सर्वर्स, वही हमारा सिंक्रोनाइजेशन का सिंपल सा कॉन्सेप्ट है। मान लीजिए यहाँ पे कुछ चेंज हुए ये सर्वर पे server one, and if you want that changes to be replicated और विथ और दूसरे साथ दूसरे सर्वर के साथ में शेयर होना चाहिए, ठीक है, तो यहाँ पे वो रेप्लिकेट हो जाएगा। Sharing one information with other is known as synchronization in very simple language.
इसके बाद में देखिए, मान लीजिए यहाँ पे क्या है, अब ये रीड ओनली रेप्लिकेशन क्या होगा यहाँ पे, तो if vCenter high availability instance, मान लीजिए एक इंस्टेंस ये है, दूसरा इंस्टेंस ये है, ठीक है, is connected to another instance, ये दोनों कनेक्टेड है और इसमें हमने इनहेंस्ड लिंक्ड मोड बना दिया है। अब मान लीजिए यहाँ पे क्या है, vCenter high availability failure occurs. अब मान लीजिए यहाँ पे एक ये वाला फेल हो गया, तो यहाँ पे क्या होगा, to the passive mode is and is unable to communicate with replication partner. अब ये फेल हो गया और ये इधर पे रेप्लिकेट नहीं कर पा रहा है, इसके साथ कम्युनिकेट नहीं कर पा रहा है, ठीक है। On the vCenter server mode, the replica on the vCenter high availability node enters read only mode. तो यहाँ पे अब क्या है, जो रेप्लिकेशन होगा, जो रेप्लिका होगी वो रीड ओनली मोड पे चली जाती है, ये कंडीशन है। अगर यहाँ पे कुछ फेल हुआ तो ये रीड ओनली मोड पे चली जाएगी रेप्लिका। ये छोटा सा यहाँ पे कॉन्सेप्ट है, इसे ये रीड ओनली रेप्लिकेशन बोलते हैं। तो गाइस आई होप कि यहाँ तक की इन्फॉर्मेशन आपको इन्फॉर्मेटिव लगी होगी और काफ़ी इन्फॉर्मेटिव होगी। हम तो श्योर हैं हमारे डेटा के साथ में जो हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं। तो अगर आपको ऐसा लगता है तो प्लीज़ चैनल को subscribe, like and share, comment जरूर करें। इसके बाद में हम मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में। अगले वीडियो में हम क्या सीखने जा रहे हैं वो आपको मैं यहीं पे बता देता हूँ। अगला वीडियो में हम देखेंगे type of deploying the vCenter server appliance क्या है, तो हम vCenter Server को किस तरीके से डिप्लॉय कर सकते हैं वो मैं आपको अगले वीडियो में बताऊंगा। तो उसके लिए आपको चैनल को सब्सक्राइब करना पड़ेगा। Till then bye bye.